तीसरे प्रकरण का सातवां सूत्र है, जिसमें ashtavkra राजा जनक से कह रहे हैं कि aatmgyani द्वारा काम को ज्ञान का शत्रु जानकर भी अति दुर्बल होकर अंत काल को प्राप्त पुरुष काल में नष्ट हो जाने वाले भोगों की इच्छा करता है। ये बहुत आश्चर्य की बात है। कामना कामना ज्ञान को ढक देती है। जब आंखों में कामना होती है तो न संसार का सच नजर आता है, न कामना का सच नजर आता है, न कामना करने वाले का सच नजर आता है। तो ashtavkra कह रहे हैं कि ये जानते हुए भी कि काम ज्ञान का माने जानने का शत्रु है, यदि आप किसी कामना से कुछ जानना चाहते हैं तो वास्तव में आप जान ही नहीं रहे हैं, क्योंकि आप सिर्फ उसी को खोजेंगे जो आपकी कामना है। तो ये जानते हुए भी कि काम ज्ञान का शत्रु है, स्वयं को aatmgyani कहने वाले अंतकाल में जब देह बहुत दुर्बल हो जाती है, जब वह कामना के फल को भोगने में भी असमर्थ होता है, तब भी वह काल में नष्ट हो जाने वाले अर्थात क्षणिक सुखों की आकांक्षा करता है। ये कितना बड़ा आश्चर्य है। हम धोखे क्यों खाते हैं? क्योंकि हम जो कुछ भी करते हैं कामना के वशीभूत होकर के ही करते हैं। हम बाजार से गुजरेंगे तो हमें कुछ भी नजर नहीं आता, हमारी आंखें उस चीज को खोज रही होती है जो हमारी कामना है। स्त्री में पुरुषों को कभी एक स्त्री नजर नहीं आती। स्त्री से अधिकांशतः उनका संबंध ही काम सुख का होता है। तो वो किसी भी स्त्री को देखेंगे, उनको वह स्त्री नहीं नजर आएगी, उन्हें वे अपने काम सुख का साधन मात्र ही नजर आएगी। यूं ही तो कोई कामुक व्यक्ति किसी मासूम छोटी सी बच्ची को इस तरह प्रताड़ित नहीं कर पाता है, क्योंकि उसे और कुछ नजर ही नहीं आ रहा है। उसकी वेदना, उसका रोना, उसके आंसू, कुछ नहीं। ये काम है जो सच को ढक देता है। कामना उठती है अपूर्णता से, किंतु जो स्वयं को पूर्ण जानने का दावा करता है वह भी यदि स्वयं के लिए काम से ग्रस्त है तो ये कितने आश्चर्य की बात है। तो ashtavkra कह रहे हैं जनक से कि कहीं तेरा भी तो वही हाल नहीं है कि एक तरफ तो तुम आश्चर्य कर करके ज्ञान की वर्षा कर रहे हो और दूसरी तरफ कामना शेष हो, क्योंकि कामना का हमारा अभ्यास, काम की वृत्ति इतनी गहरी है कि व्यक्ति मर रहा होता है, व्यक्ति मर रहा होता है, अति दुर्बल होता है, किंतु फिर भी कामना खत्म नहीं होती। देखो अपने घर में, समाज में, रिश्तों में व्यक्ति मर रहा है, दादा दादी बूढ़े हो रहे हैं, किंतु फिर भी कामनाएं शेष हैं। अपने नाते पोतों का ब्याह उनको रचाना है। सब कुछ बिखर गया है, सब नष्ट हो गया है, पूरा जीवन व्यर्थ गया है। जो कामनाएं पूरी हो गई उनसे भी कुछ नहीं मिला, फिर भी संसार से कुछ पाकर के पूरा हो जाने की कामना अभी भी शेष है। व्यक्ति इतना दुर्बल हो जाता है कि पड़ा हुआ है चारपाई पर, हाथ हिल नहीं रहे हैं, अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो पा रहा है, आंखें देख नहीं पा रही हैं, कान सही से सुन नहीं पा रहे हैं, दांत है नहीं, और कामना किए जा रहा है, वासना उठती जा रही है। वो इतना दुर्बल है कि उसकी कामनाएं अगर पूरी हो भी जाएं तो वो अपनी कामनाओं के फल को भोग भी ना पाए, किंतु फिर भी कामनाएं शेष रह जाती है। इतना गहरा हमारा कामना का अभ्यास है, इतनी गहरी काम की वृत्ति है, क्योंकि ये वृत्ति तब तक रहती है जब तक तुम स्वयं को देह के साथ एक मानते हो, क्योंकि देह है छोटी, देह है अपूर्ण।
तो जो स्वयं को देह मान रहा है वह स्वयं को सीमित और अपूर्ण भी मानेगा और फिर संसार के माध्यम से ही खुद को पूरा भी करना चाहेगा। तो जब तक देह रहेगी तब तक कामना भी फिर शेष रहेगी। लेकिन कुछ बातें पढ़ लेने से, सुन लेने से कभी-कभी ये भ्रम हो जाता है कि हम तो कामना मुक्त हो गए। किसी तरह व्यक्ति स्थूल कर्मों और मानसिक विचारों का तो किसी प्रकार दमन कर भी लेता है और इसीलिए उसे ये भ्रम होने की संभावना बढ़ जाती है कि उसकी कामनाएँ खत्म हो गईं, विलीन हो गईं। लेकिन वृत्तियाँ बहुत गहरे में और अति सूक्ष्म होती हैं, उनका दमन करना लगभग असंभव ही है। तो वे कभी भी फिर हमला कर सकती हैं। ऊपर ऊपर से दमन कर दिया कर्मों का, विचारों का, लेकिन दमन कब तक कर पाओगे? जब तक तुम्हारे अंदर ताकत है, मानसिक या किसी भी तरह की। जिस क्षण तुम्हारी ताकत कम हुई, तुम कमजोर हुए दमन करने में, वैसे ही वो हावी हो जाएँगे। इसलिए जिसने कामनाओं का दमन कर दिया है और दमन को ये समझ लिया है कि उसकी कामनाएँ खत्म हो गई, तो वह फिर से कामना का शिकार होगा। इसलिए जानना जरूरी होता है, समझना जरूरी होता है। मान लेने से या दमन करने से छुटकारा नहीं मिलता। मृत्यु को मिथ्या जाने बिना उसको मिथ्या भर कह देना पर्याप्त नहीं है। कहीं सुन लेने से, कहीं पढ़ लेने से, या किसी ने कहा है ये जानकर स्वयं भी उसको मिथ्या कह देना पर्याप्त नहीं है। कामना की व्यर्थता को जाने बिना उसे व्यर्थ कह देना पर्याप्त नहीं है। इसलिए जानना जरूरी है। तो जनक कह रहे हैं, ashtavkra, ashtavkra कह रहे हैं जनक से कि तुम कह तो रहे हो, घोषणा तो कर रहे हो, सचमुच जाना है या बस शब्द दोहरा रहे हो, सुन लिया है, पढ़ लिया है या मान लिया है। अगर जाना नहीं है तो तुम्हारी हालत वैसी ही है जैसे कोई अपने को जीवन भर aatmgyani कहता हो और अंत में कामना से ग्रस्त हो, मौत से भयभीत हो, संसार से कुछ पाने को आतुर हो, स्वयं को अपूर्ण पा रहा हो, स्वयं को ब्रह्मचारी कहने वाला, ब्रह्मचर्य का पालन करने वाला जितना अधिक काम वासना से पीड़ित और परेशान होता है, उतना शायद ही कोई अन्य होता होगा। वो बस दमन करता है, वो जानता नहीं, वो दूर भागता है, वो पलायन करता है, अंदर ही अंदर जल रहा होता है। क्यों? क्योंकि बस मान रखा है कुछ गलत है, मान रखा है कि सब व्यर्थ है, मान रखा है कि क्षणिक है, जाना नहीं, मान रखा है कि गंदा है, जाना नहीं। तो यदि काम को ज्ञान का शत्रु जानते हो तो फिर आकांक्षा कैसे शेष है? और अगर शेष है तो फिर जाना क्या? वही बात कबीर साहब कहते हैं ना, पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ पंडित भया ना कोई। पोथी पढ़ करके अगर कह रहे हो कि जगत मिथ्या है, जगत मेरा ही प्रक्षेपण मात्र है, देह तो क्षण भंगुर है, मैं पूर्ण हूं, मगर जाना कुछ नहीं, समझा कुछ नहीं, तो सब गुलाब के कागज से बने उन फूलों की तरह हैं जिनमें कोई प्राकृतिक सौंदर्य और सुगंध नहीं होती। संसार तुम्हारा प्रक्षेपण है, पर यह बस सुना है, पढ़ा है या समझा है, जाना है। तो जनक तुम्हारी घोषणा जानने से आ रही है या सुनने पढ़ने से आ रही है? कुछ समझ आ रहा है? एक तरफ तो स्वयं को आत्मा अनंत बताते हो, आत्मा बताते हो, पूर्ण बताते हो, और दूसरी तरफ छोटी छोटी चीजों के भोग की आकांक्षा करते हो, क्योंकि आकांक्षा का अर्थ ही हो जाता है अपूर्णता। अपूर्णता से ही तो पूर्ण हो जाने की आकांक्षा उठती है। अपूर्णता ही तो है जो कहती है कि मैं अपूर्ण हूं और सामने संसार है, इससे कुछ हासिल कर लूं, कुछ पालूं, ताकि मैं पूर्ण हो जाऊं। तो स्वयं को यदि आत्मा जानते हो, स्वयं को यदि अनंत और पूर्ण जानते हो, और फिर भी भोग की आकांक्षा अगर उठ रही है, तो ये बड़े आश्चर्य की बात है। अब हम ये कह सकते हैं कि अच्छा मतलब कोई आकांक्षा करे ही नहीं, फिर भोजन नहीं करे क्या, पानी नहीं पिए क्या, वस्त्र नहीं पहने? ये देह की ज़रूरतें हैं, शरीर की ज़रूरतें हैं। हम सिर्फ देह की ज़रूरतों की आकांक्षा नहीं करते हैं। देह की ज़रूरत होती है तो एक जानवर को देख लो, वो कितनी व्यवस्था करता है देह के लिए। वो तो एक दिन की भी व्यवस्था पहले से तैयार करके नहीं रखता। इस देह की कितनी ज़रूरत है फिर, और हम कितना रखते हैं? हम कोठा भर के रखते हैं। इस देह की ज़रूरत है चारपाई, हम बहुत बड़ा महल खड़ा करते हैं। तो हमारी जो आकांक्षाएं हैं वास्तव में वो देह की खातिर की गई आकांक्षाएं नहीं है, वो हमारे अपूर्णता के भाव से उठी हुई आकांक्षाओं का परिणाम है। हमारी वो आकांक्षाएं जो हमसे महल खड़े करवाती हैं, बैंकों में बैंक बैलेंस बढ़ाते रहने को कहती हैं, जो संसार को भोग डालने को कहती हैं, जो कहती हैं और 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 चाहिए और चाहिए, फिर चाहे उसके लिए संसार ही बर्बाद क्यों ना हो जाए। ये क्या है? क्लाइमेट चेंज। ये क्या है? नदियों की बर्बादी, जंगलों का कटना, पहाड़ों की बर्बादी, प्रजातियों का ख़त्म होना, विलुप्त होना। हर दिन अरबों खरबों की संख्या में मुर्गे, भेड़, बकरे, गाय, सुअर, भैंस, इनकी हत्या करके इनको खाना, ये सब क्या है? ये इंसान की वही भोगी प्रवृत्ति है जो उससे कहती है कि तू अपूर्ण है और तू ये सब भोग ले, हुँ? तो तेरी भूख शांत हो जाएगी, तू पूरा हो जाएगा। लेकिन जनक कह जनक से कह रहे हैं ashtavkra कि यदि संसार को जाना ही है मिथ्या, संसार यदि तेरा ही प्रक्षेपण है तो तेरा ही प्रक्षेपण यानी तेरी ही छाया से ऐसा तू क्या अलग पालेगा जो तुझ में नहीं है, और जो तुझ में पहले ही मौजूद है वही तो तेरी छाया में दिख रहा है ना। और तेरी छाया में से तू जो कुछ भी पाएगा वो तेरी अपूर्णता को कैसे पूर्णता में बदल देगा। तू अगर अपूर्ण है और संसार तेरा ही प्रक्षेपण है, माने तेरी ही छाया है, तो उसमें तुझसे अधिक तो कुछ होगा नहीं। हमारी छाया में हमसे अधिक क्या हो सकता है? तो उससे जो कुछ भी हासिल करेगा वो तुझे कैसे पूरा करेगा? किंतु ये सब जानकर भी अगर तू आकांक्षा करता है काम से ग्रस्त है, तो फिर तूने कुछ जाना नहीं। क्योंकि आत्मज्ञान का अर्थ ही है स्वयं को पूर्ण जानना और संसार के माध्यम से अहम द्वारा स्वयं को पूर्ण करने की आकांक्षा की व्यर्थता को जान लेना। क्या है आत्मज्ञान का अर्थ? स्वयं को पूर्ण जानना और संसार के माध्यम से अहम द्वारा स्वयं को पूर्ण करने की आकांक्षा की व्यर्थता को जान लेना। किंतु अभी भी यदि संसार से कुछ पाने की आकांक्षा शेष है, स्वयं को अपूर्ण मानते हो, तो आत्मज्ञान झूठा है। सारी तुम्हारी घोषणाएं जिनमें तुम आश्चर्यचकित हो रहे हो, वह सब भी झूठी हैं। तो देखो कि कहीं तुम भटक तो नहीं रहे हो।